हेलो सोटेट यह उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को शाओमी के रेड्मी नोट 5 प्रो और रेड्मी नोट 6 प्रो की बीच में एक कैमेरा कंपारिशन जो वो देने वाला हूँ और रेड्मी नोट 6 प्रो इंडिया के अंदर 10 से 20 नोवेंबर के बीच में जो वो लाँच हो जाएगा तो मेरा मकसद यह है कि बताने के लिए कि क्या रेड्मी नोट 5 प्रो से आपको रेड्मी नोट 6 में बैटर कैमेरा देखने को मिलता है क्योंकि दोनों के जो स्पेक से वो अल्मोस्ट सेम ही है क्योंकि रेड्मी नोट 5 प्रो में आपको रेड्मी नोट 5 प्रो में आपको 12 प्लस 5 का कैमेरा मिलता है नोट 6 प्रो में आपको वही सेम मिलता है सामने Redmi Note 5 Pro में आपको 20 की selfie मिलती है तो Redmi Note 6 Pro में आपको 20 की ही मिलती है लेकिन 2 Megapixel का चिपकान रिया तो ये कुछ scene यहापे हुआ है comparison करके आपको मैं बता ही दूँगा और देखते हैं कि एंडिया में ये क्या बन के आता है Redmi Note 6 Pro बन के आता है Redmi Note 6 बन के आता है ये तो हमें कुछ time में ही पता चल जाएगा तो यहावे में इस वीडियो में आप लोगो दोनों का camera comparison देता हूँ और finally मैं बता दूँगा कि दोनों में से आप लोगो किसका camera जो बैटर देखने को मिलता है तो अगर आपने Note 5 Pro लिया है और अगर आप switch करने की planning कर रहे हैं सिफ camera के वज़े से तो ये वीडियो आप देखते रहे हैं आप लोगो की सारी doubts में इस वीडियो में clear कर दूँगा अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया दे रहा है डे के अंदर यहां पर Redmi Note 6 Pro काफी अच्छे पिच्छे ले रहा है वैसे clarity दोनों के अंदर आपको अच्छी देखने को मिल रही है ये वाली पिच्छर भी अगर आप देखते तो Note 6 Pro में तो ब्राइट पिच्छर आपको मिल रही है और दोनों के अंदर clarity आपको वैसे काफी अच्छी मिलती है Note 5 Pro इस मामल में तो अच्छी डल हो जाता है compare to Redmi Note 6 Pro के ये वाली देखेंगे sunset की काफी अच्छी पिच्छ आई ये दोनों के अंदर लेकिन Note 6 Pro में तोड़ी सी bright आपको देखने को मिल रही है compare to Note 5 Pro के Note 6 Pro आपको थोड़ा सा bright डेखने को मिल रहा है ये वाली भी देखेंगे जाड की पिचर काफी अच्छी है ये और ये वाली देखेंगे यहाँ पे भी आप लोग को बहुत ही अच्छी पिच्छ जो दोनों के अंदर देखने को मिल रही है बस यही बार-बार पिच्छ चीक चीक के बोल रही है कि Note 6 Pro में आप लोगको clarity और brightness थोड़ा सा काफी अच्छा देखने को मिल रहा है और अगर portrait shots की बात करते हैं तो यहाँ पे अब game थोड़ा change हो जाता है और यह देखेंगे दोनों के अंदर आप लोगको बहुत क्लियर पिच्छ जो वो मिल रही है बैग्राउंड में बुके भी काफी अच्छा है Note 5 Pro और Note 6 Pro में दोनों की clarity आपको यहाँ पे काफी कमाल की मिल रही है यह वाला shot देखेंगे तो यह भी काफी impressive है Note 5 Pro ने भी काफी अच्छा काम किया है जबकि Note 6 Pro ने थोड़ा better काम किया है compare to Note 5 Pro के और यह वाली picture भी देखेंगे तो यहाँ पे भी आप लोगको कुछ इस तरीकी की clarity देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं Note 6 Pro मुझे Note 5 Pro से थोड़ा better लगा है human portrait shots की बात करते हैं तो यहाँ पे आप थोड़ा सा मज़ा आ गया है क्योंकि Note 6 Pro में आप देखेंगे background में bouquet आपको थोड़ा ज़्यादा मिलता है compare to Note 5 Pro के अला कि दोनों की अंदर आप लोगको काफी अच्छी clarity मिल रही है दोनों की portrait shots काफी सही आए और अगर मैं थोड़ा से zoom करतू तो आप देखेंगे edge detection दोनों का वैसे काफी कमाल का है और Note 6 Pro थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा दिख रहा है compare to Note 5 Pro के night samples की बात करते हैं तो यहाँ पे दोनों ही बहुत ही कमाल के आए हैं आप देखेंगे लेकिन Note 6 Pro में आप लोगो थोड़ा सा better picture मिल रही clarity भी थोड़ी better है और light भी आपको काफी अच्छा मिल रहा है और यह वाली picture अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी दोनों की pictures अच्छे है लेकिन Note 6 Pro थोड़ा सा better है यह वाली shots भी अगर आप देखते है random ली तो इसमें भी आप लोगो दोनों की अंदर काफी अच्छी clarity देखने को मिल रही है और अगर यह वाली shots देखते है तो यहाँ पे भी आप लोगो काफी सही clarity दोनों की अंदर देखने को मिलती है और यह देखेंगे तो यहाँ भी आप लोग पुली तरीके से मार्खा गया नोट 5 pro और यहाँ पे bitcoins की अगर यह picture की बात करता हो तो left में आप देखेंगे totally color एकदम से change हो चुका है जो natural color है वो note 6 pro में ही आपको देखने को मिल रहा है इस तरीकी का ही color था और background में इस तरीकी का दोनों का EIS काफी अच्छे से काम कर रहा है लेकिन यहाँ पे वीडियो के अंदर भी note 6 pro ने काफी अच्छा काम किया है clarity और brightness देखेंगे तो मुझे वैसे note 6 pro काफी भाग गया है note 5 pro यार थोड़ा सा डल लग रहा है compare करता हो मैं note 6 pro से तो आपके आँकों के सामने के आप खुछ देख सकते हैं कि आप लोगों क्या दिख रहा है इसमें तो मेरे साबसे वीडियो के अंदर भी note 6 pro ने यहाँ पे वैसे काफी कमाल का काम किया हाला कि देखा जाए तो दोनों में सेम कैमरा है और रही बात यहाँ पे night samples की night video samples की तो यह भी आपके सामने है और दोनों वैसे इस बार night में काफी अच्छा perform कर रहे है night के video samples दोनों मुझे काफी सही लगे मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूँ कि note 6 pro night में बैटर है note 5 pro भी यहाँ पे वैसे अच्छा काम कर रहा है दोनों का EIS काफी सही चल रहा है हलका सा मुझे note 6 pro में flickering दीख रहा था night के अंदर EIS में लेकिन हाँ note 5 pro ने night में EIS में काफी अच्छा काम किया है तो यह कुछ इस तरीकी के night sample से जो आपके सामने आपको दिखाए दे रहे selfie की बात करते हैं तो यहाँ पे अब selfie के अंदर मैं आगर आपसे honestly कहता हो तो मुझे note 6 pro थोड़ा सा बैटर लगा है क्योंकि जो 2 mega pixel का आपको additional camera मिलता है वो यहाँ पे काफी अच्छा काम कर रहा है आपको depth भी आपको clarity पे अच्छी मिल रही है और बुक के mode भी थोड़ा मुझे यहाँ पे बैटर लगा है edge detection भी थोड़ा सा सही लग रहा है जूम करके भी आप देखेंगे आपको कुछ तरगी clarity दिख रही है लेगि note 5 pro आपको थोड़ा सा natural feel आपको यहाँ पे outdoor के अंदर जबूत दे रहा है night में मैं दोनों से खुश नहीं हूँ night में ठीक taxi picture आई है जबकि note 5 pro मुझे थोड़ा सा ठीक लगा है लेगि note 6 pro एकदम से मुझे ठीक नहीं लगा है night की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे अगर मैं video samples की बात करता हूँ day की तो day में यहाँ वीडियो में दोनों ने बहुत ही कमाल कर दिया है दोनों में बहुत ही अच्छा आपको वीडियो मिल रहा है और इसमें मैं actually मैं honestly कहता हूँ तो मैं कोई clear winner नहीं decide कर सकता हूँ आप देखेंगे बहुत ही कमाल का लग रहा है वैसे ही मेरा friend साकीप जिसने मुझे help किया है samples लाने के लिए और उसके बाद अगर मैं night sample की बात करता हूँ वीडियो की तो यार इधर मुझे clear clear पता चल रहा है कि note 6 pro थोड़ा सब better है compare to note 5 pro के light अच्छी मिल रही है note 6 pro में note 5 pro तो यार एकदम dull हो गया है शकली नहीं दिख रही बंदे की विचारगी और यहाँ पे note 6 pro ने काफी अच्छा कामाल किया है लेकिन ज्यादा तर मुझे note 6 pro बेटर लगा है compare to note 5 pro के तो यहाँ पे आप लोगो 4 camera तो मिलते ही है लेकिन हाँ camera उन्होंने improved किया है अगर आप note 5 pro से को compare करते है तो हाँ अगर camera की मामले में अगर आप इसको upgrade करना चाहते है note 5 pro से तो note 6 pro यहाँ पे तो सही काम कर रहा है तो इतने ही तर दोस्तों इस वीडियो के इंदर उमिद करता आपको ये वीडियो पसन आएगा अगर आपको वीडियो पसन आथा आप ज़रूस इस वीडियो को like करिए और आप लोगो ऐसी update करता होंगा मिलते हैं आप से गली वीडियो में एक नए वीडियो के साथ तिल इन वे वीडियो के साथ तिल इन वे गरेट डे एंड एंड ओल्वेज कीप स्माइलिग